10th सांइस OBJECTIVE जो रिवीजन टेस्ट में पूछे गए उसका एक बेसिक समझ के साथ पूरा हल। जैसे एक अभिक्रिया दी है F E plus C U S O four, F E S O four plus C U. अब इस अभिक्रिया में हम देख रहे हैं कि जो एफ ई है, आयरन है, इसने दूसरे तत्व कॉपर को कॉपर सल्फेट के इस विलयन में से क्या कर दिया है, प्रतिस्थापित कर दिया, हटा दिया है, ठीक है ना, या विस्थापित कर दिया है। तो यहाँ ये देखिए एफ ई यहाँ बैठ गया और कॉपर को अलग कर दिया, तो यह अभिक्रिया कौन सी हुई, विस्थापन अभिक्रिया है। तो ये आपका विकल्प हो गया। निम्नलिखित में से कौन सा प्रबल अम्ल नहीं है? तो ध्यान से देखिए H two S O four, H N O three और एच सी एल, ये सारे प्रबल अम्ल है, ठीक है ना। लेकिन ये जो H two C O three है ये आपका प्रबल अम्ल नहीं है, तो ये आपका इसमें आप लिखेंगे H two C O three. वृक्क की छनन इकाई आपकी नेफ्रॉन हो जाएगी। हाइड्रा में प्रजनन किस विधि द्वारा होता है? तो यहाँ आप ध्यान दीजिएगा कि हाइड्रा में जो प्रजनन है वो मुकुलन की विधि से होता है, और यहाँ उसके लिए शब्द है आ, मुकुलन को अंग, अंग्रेजी में बडिंग कहते हैं, और वो उसका एक और हिंदी में अर्थ है कलिकायन। ये कलिकायन शब्द यहाँ आप दीजिएगा। फिर तारों के टिमटिमाने का जो कारण है तो वो रिफ्रैक्शन है, अपवर्तन है। गोली दर्पण की फोकस दूरी इसकी वक्रता त्रिज्या की आधी होती है, F is equal to R by two. पौधों में खाद्य पदार्थों का स्थानांतरण फ्लोएम द्वारा होता है, और अगर जल और खनिज की बात होती तो जाइलम लिखते। क्रेब्स चक्र की क्रिया माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होती है और मेंढक के हृदय में तीन कक्ष होते हैं। अब लोहे में जंग लगना, तो लोहे में जंग लगना में आप ध्यान दीजिएगा कि यहाँ बच्चा कई तरीके से लिख सकता है, आप भी कई तरीके से लिख सकते हैं। जैसे आप इसको लिख सकते हैं कि ये एक ऑक्सीकरण क्रिया है, आप इसको लिख सकते हैं ये एक संक्षारण क्रिया है, आप इसको लिख सकते हैं एक रेडॉक्स अभिक्रिया है, आप इसको लिख सकते हैं मंद रासायनिक क्रिया है। तो जो भी यहाँ पर लिखा जाए वो सब क्या होगा, सही माना जाएगा। आगे बढ़ें। अब विरंजक चूर्ण, जिसको हम विरंजक चूर्ण के बारे में बात करें तो इसको हम ब्लीचिंग पाउडर बोलते हैं, और ये कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड होता है C A O C L two. चलिए आगे बढ़ते हैं। प्लास्टर ऑफ पेरिस, तो प्लास्टर ऑफ पेरिस को हम कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट बोलते हैं, या यूं कहें कैल्शियम सल्फेट हाफ हाइड्रेट, तो ये यहाँ है। प्लास्टर ऑफ पेरिस बिल्कुल इसके सामने का सामने हो गया। फिर जिप्सम, तो जो जिप्सम है उस, उस वो C S O four dot two H two O होता है, और इसको हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड पर गर्म करते हैं तो फिर प्लास्टर ऑफ पेरिस बनता है, ठीक है। और जो नेक्स्ट हमारा है वो ऑक्जेलिक अम्ल है। ऑक्जेलिक अम्ल के लिए नॉर्मली इसका जो कंडेंस्ड फार्मूला है वो H C O O C C O O H होता है, तो मतलब सी ओ एच दो बार होता है, C two H two O four, है ना। और जो सिरका है वो एसिटिक एसिड जो होता है उसी का तीन चार प्रतिशत विलयन है, तो C S three C double O H होगा। नींबू और संतरे में उपस्थित अम्ल C I T R I C citric अम्ल है। शुद्ध जल में हाइड्रोजन आयनों की सांद्रता के लिए लिखेंगे one into ten to the power minus seven gram ion per litre. Lens की क्षमता का सूत्र P is equal to one upon F, और एफ जो है यहाँ मीटर में रहेगा।
अगर यहाँ पर P is equal to कोई हंड्रेड अपान एफ लिखता है तो फिर उसको यहाँ सेंटीमीटर में लिखना चाहिए। दर्पण सूत्र, दर्पण सूत्र देखिए मैंने ये यहाँ लिखा है one upon F is equal to one upon V plus one upon U या one upon U plus one upon V. यहाँ पे जो यू है वो आ, वस्तु की दूरी, वी प्रतिबिंब की दूरी और एफ फोकस दूरी है। और प्लेनेरिया में जो प्रजनन है वो अलैंगिक भी लिख सकते हैं, अलैंगिक प्रजनन भी लिखा जा सकता है और यहाँ पुनरुद्भवन भी लिख सकते हैं, रीजनरेशन भी लिख सकते हैं। इसमें क्या होता है कि ये जो इसके इसको यदि टुकड़ों में किसी कारण से अगर ये कट जाता है तो वो इसका जो प्रत्येक टुकड़ा होता है वो विकसित होकर एक पूर्ण जीव को बना लेता है, तो इसको पुनरुद्भवन या रीजनरेशन कहते हैं। धन्यवाद।